नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे Zoom एप्लीकेशन के बारे में। जैसा कि हमने जो लास्ट में दो वीडियो बनाए थे Zoom एप्लीकेशन के, डेस्कटॉप और लैपटॉप पे आप Zoom एप्लीकेशन कैसे ज्वाइन करें, कैसे प्रोफाइल सेटअप करें और Zoom एप्लीकेशन का जो Link है वो कैसे क्रिएट करें और अपनी टीम में शेयर करें। तो बेसिकली जो Zoom एप्लीकेशन है, आज का जो टाइम चल रहा है कोविड नाइन्टीन का, इसमें काफ़ी companies, school, colleges, education institute, network marketings सभी की रिक्वायरमेंट आज घर बैठ करके Zoom एप्लीकेशन फुलफिल कर रहा है। ठीक है, तो अगर आपके मोबाइल में Zoom एप्लीकेशन है, अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप क्लास अटेंड कर सकते हैं Zoom एप्लीकेशन के द्वारा। अगर आप कॉर्पोरेट सेक्टर या कंपनीज में काम कर रहे हो, एम्प्लॉई हो आप, तो आप अपने बॉस की मीटिंग्स या जो कंपनी की मीटिंग्स होती हैं ऑफिशियली वो अटेंड कर सकते हो। अगर आप बॉस हो तो मीटिंग दे सकते हो। अगर आप नेटवर्क मार्केटिंग में हैं, एमएलएम इंडस्ट्री में हैं, तो यहाँ पे आप अपनी टीम की मीटिंग्स कर सकते हैं और टीम प्लान्स कर सकते हैं। जो भी आपकी कंपनी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है वो आप अपनी टीम में शेयर कर सकते हैं। एज ए होस्ट बन के आप Zoom की मीटिंग कंडक्ट कर सकते हैं। और जो नए यूजर्स हैं जिनको Zoom Meeting अटेंड करनी है, उसके द्वारा अभी ऑनलाइन मीटिंग के द्वारा कुछ सीखना चाहते हैं, चाहे वो कंपनीज हो, चाहे वो कॉर्पोरेट सेक्टर हो, चाहे स्कूल कॉलेज हो, नेटवर्क मार्केटिंग हो, सबके लिए आज Zoom एप्लीकेशन बहुत बड़ा वरदान साबित हो रहा है। ओके, तो Zoom एप्लीकेशन में अपना प्रोफाइल पिक कैसे सेट करें, तो Zoom एप्लीकेशन में सबसे पहले जो नए यूजर्स हैं, तो मैं चाहता हूं कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। आपको हमारे चैनल पर latest information time to time मिलती रहेगी Globally. ओके, तो आगे बढ़े उससे पहले हम आपसे डिस्कस करेंगे कि अगर आपके मोबाइल में अभी तक Zoom एप्लीकेशन आपने डाउनलोड नहीं किया है तो गूगल प्ले स्टोर में जाइए। आप जैसे गूगल प्ले स्टोर में जाएंगे वहाँ पे Zoom Cloud मीटिंग्स की जो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो Zoom एप्लीकेशन है फ्री वर्जन में आप 40 मिनट का सेशन कर सकते हो, 40 मिनट्स का सेशन कर सकते हो। मैक्सिमम 100 लोग आपकी मीटिंग अटेंड कर सकते हैं अगर आप मीटिंग होस्ट बनना चाह रहे हैं तो। ओके, इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा जब भी आप कोई Zoom Meeting अटेंड करते हैं, चाहे आप स्टूडेंट हो, चाहे आप कंपनीज़ के एम्प्लॉय हो, कॉर्पोरेट सेक्टर्स के एम्प्लॉय हो, गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हो, या आप नेटवर्क मार्केटिंग में काम करते हो, एमएलएम इंडस्ट्री में काम करते हो, आप मीटिंग अटेंड करना चाहते हैं तो आपकी एक आइडेंटिटी होती है। आपके जो टीचर्स हैं, जो मेंटर्स हैं, जो लीडर्स हैं, वो आपको रिकॉग्नाइज़ कैसे करेंगे कि भाई रमेश मेरी Zoom Meeting में आया था लेकिन उसकी तो प्रोफाइल पिक नहीं थी, नाम रमेश लिख देने से ऐसा नहीं होता कि आप रमेश बन जाओगे। तो सबसे पहले आपको अपनी आइडेंटिटी प्रूफ करनी पड़ेगी। ठीक है, तो Zoom एप्लीकेशन, कोई भी Zoom एप्लीकेशन ज्वाइन करते हो तो आपके जो अपलाइन है, आपके जो टीचर्स हैं, आपके जो लीडर्स हैं, वो आपसे बोलते हैं बार बार कि आप अपना प्रोफाइल पिक लगाइए और उसके नीचे नाम, डिस्ट्रिक्ट नेम या स्टेट का नाम आप लिखिए ताकि फ़ोटो से हम आपको पहचान सकें, या फिर आप लाइव वीडियो में आइए।
लाइव वीडियो जिस तरीके से टीवी चलता है, न्यूज़ आप सुनते हैं, उस तरीके से आप लाइव वीडियो में जाएंगे तो एक ड्रेस कोड के साथ जाएंगे आप, जो भी मीटिंग अटेंड करेंगे घर बैठ के, ठीक है, जो भी कॉर्पोरेट सेक्टर्स कंपनीज़ की, एमएलएम इंडस्ट्री की जो भी मीटिंग सेट करेंगे तो डिसिप्लिन के साथ, ऑनेस्टी के साथ आपको ड्रेस कोड में आना है। अगर आप प्रॉपर ड्रेस कोड में मीटिंग अटेंड नहीं करते हैं तो आप अपने Zoom Profile Picture, खुद की Picture सेट कर सकते हैं। वो किस प्रकार से सेट करोगे आप, वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले ओपन पे क्लिक करेंगे हम। आपको Zoom Cloud ऐप डाउनलोड करनी है, फिर ओपन पे क्लिक करना है, स्टार्ट ए मीटिंग। अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो ज्वाइन मीटिंग पे जैसा कि आप ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा जो लास्ट वीडियो है वो आप देख लीजिए, बिना रजिस्ट्रेशन के आप मीटिंग ज्वाइन कर सकते हैं। ये जो वीडियो है इसमें मैं आपको प्रोफाइल पिक कैसे सेट करें, अपना नाम कैसे लगाएं ताकि आपके लीडर्स आपका नाम और प्रोफाइल पिक देख करके पहचान सके कि हाँ ये मेरा लीडर है और मेरी मीटिंग अटेंड कर रहा है। ओके, तो सबसे पहले Zoom Meeting ज्वाइन करने के लिए यहाँ पे आपको प्रोफाइल पिक लगानी है, सेटअप करना है। तो सेटअप करने से पहले आपको साइन अप करना है। साइन अप करने के लिए आपको नीचे जो लेफ्ट साइड में आप दिख रहा है उसके ऊपर क्लिक करना है आपको, ठीक है। तो साइन अप पे जैसे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे एक नई विंडो ओपन हो जाती है। वहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है कि आप 18-20 साल की उम्र से हैं या नहीं। तो यहाँ पे मैं अपना डेट ऑफ बर्थ डाल सकते हो आप, 18 से 20 साल कम से कम होना चाहिए आपका। तो कोई भी डेट ऑफ बर्थ डाल सकते हो आप यहाँ पे, ठीक है। तो मैं ये डेट ऑफ बर्थ जैसे डाल रहा हूँ रफली एग्जाम्पल के तौर पे, इसको मैं सेट कर रहा हूँ, ठीक है। तो Zoom की जो एप्लीकेशन है वो नेक्स्ट स्टेप प्रोसेस करेगी। इस स्टेप में आपको अपना ईमेल आईडी डालना है, ओके, फर्स्ट नाम लास्ट नाम डालना है। जो भी नाम यहाँ पे आप रिफ्लेक्ट करेंगे वही आपके प्रोफाइल के ऊपर सेट होगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आप कोई भी अपनी ईमेल आईडी डाल सकते हैं और अपना नाम डाल सकते हैं, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम। तो मैं यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम डाल रहा हूँ। फिर मैं आपको बताऊँगा कि किस प्रकार से आपका प्रोफाइल पिक सेट कर सकते हैं। तो आपके पास ईमेल में एक वेरिफिकेशन Link जाएगा, उस Link पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। अभी मैं अपने जो वीडियो है इसको आप कंटिन्यू देखिए, ये इंपॉर्टेंट स्टेप है यहाँ से, ठीक है। तो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे फिलअप करनी है। तो इस प्रकार से मैंने यहाँ पे ईमेल आईडी पुटअप किया है, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम यहाँ पे डाला है मैंने, ठीक है। तो साइन अप पे आप क्लिक कीजिए। जैसे आप साइन अप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो ईमेल आईडी है उसके अंदर एक मेल जाएगा, ठीक है। उस मेल के अंदर एक Link होगा, तो कंपनी वो Link वेरीफाई करती है, उस Link पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे आप Link पे क्लिक करेंगे तो आपकी ईमेल आईडी वेरीफाई हो जाएगी। तो Zoom जो है वो आपकी ईमेल आईडी वेरीफाई करेगा हंड्रेड परसेंट कि वो सही है या नहीं। तो जैसे आप अपनी ईमेल आईडी के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी ईमेल आईडी वेरीफाई हो जाएगी और फिर आप साइन इन कर सकते हैं, अपना पासवर्ड चूज़ कर सकते हैं। और आप अपना पासवर्ड और ईमेल आईडी नोट करके लिखिए कि क्या आपने पासवर्ड डाला था, क्योंकि आपको पासवर्ड उसमें करते रहना पड़ेगा, ठीक है ना। जब भी आप पासवर्ड भूल जाओगे तो लॉगिन करने के लिए आपको पासवर्ड दोबारा डालना पड़ेगा उसके अंदर, ओके।
तो Zoom का जो Link है मेरे लैपटॉप में आ चुका है, तो उसमें एक हेलो करके आएगा और आपके पास if the link above does not work paste this in your browser. तो मैं उस Link के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है। सेंटर में साइन इन आएगा आपकी ईमेल के अंदर, तो साइन इन पे आप जैसे क्लिक करोगे तो वहाँ पे आप साइन इन कर सकते हैं, अपना पासवर्ड चूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट, ठीक है। तो यहाँ पे मैं साइन इन पे क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है। तो मेरी ईमेल वेरीफाई हो चुकी है। जैसे मैं साइन इन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मैं अपना ईमेल एड्रेस डाल रहा हूँ, ठीक है। तो ये मैंने अपना ईमेल एड्रेस डाला, ठीक है। और उसके बाद आपको पासवर्ड सेलेक्ट करना है, तो पासवर्ड यहाँ पे आपको डालना है और उस पासवर्ड को याद रखना है। फिर आप लॉगिन करोगे यहाँ पे, फिर साइन इन आपका हो जाएगा। तो मैं पासवर्ड डाल
तो दोस्तों यहाँ पे ईमेल आईडी डाल चुका हूँ मैं, पासवर्ड डाल चुका हूँ, ठीक है। पासवर्ड आपको सेलेक्ट करना है, आप अपने ईमेल आईडी पे जाइए, वहाँ पे इनबॉक्स में एक मेल मिलेगा, उस मेल पे एक Link होगा, उस पर क्लिक कीजिए आप साइन इन का। साइन इन पे जैसे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आप अपना पासवर्ड सेलेक्ट कीजिए और फिर वो पासवर्ड यहाँ पे डालिए आप, ईमेल आईडी और पासवर्ड। साइन इन पे जैसे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे लॉगिन हो चुका होगा मेरा, ठीक है। तो आपको अपना पासवर्ड और ईमेल आईडी नोट करके रखिए डायरी के अंदर। Do you want to sign in to with fingerprints ID, अगर आप फिंगरप्रिंट्स के साथ साइन होना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो कैंसिल कर सकते हैं इसको, ठीक है। अब इस प्रकार की विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो वीडियो है इसमें आप प्रोफाइल पिक और अपना नाम कैसे सेट करें उसके लिए बनाया गया है। तो सबसे पहले इसमें आप न्यू मीटिंग भी कर सकते हैं, होस्ट भी बन सकते हैं, मीटिंग ज्वाइन भी कर सकते हैं, मीटिंग शेड्यूल भी कर सकते हैं यहाँ पे, और अपने स्क्रीन को शेयर भी कर सकते हैं मोबाइल में जो भी आपका मटेरियल है, पीडीएफ फाइल है, पीपीटी है, मीटिंग कंडक्ट करने के लिए। तो चार ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन है न्यू मीटिंग। न्यू मीटिंग पे आप जाएंगे तो यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं, न्यू मीटिंग कंडक्ट कर सकते हैं, उसका Link शेयर कर सकते हैं। उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। और मीटिंग कैसे ज्वाइन करते हैं तो ज्वाइन पे क्लिक करेंगे, जो मेरा लास्ट वीडियो है वो देखिए आप, उसमें पूरा प्रोसीजर मैंने बता रखा है। मीटिंग शेड्यूल कर सकते हैं एडवांस में और अपनी स्क्रीन शेयर कर सकते हैं कंप्यूटर या लैपटॉप की या मोबाइल की, जो भी आप अपनी मीटिंग में शेयर करना चाहते हो। तो यहाँ पे आप अपना प्रोफाइल कैसे सेट करें उसके बारे में आइए। प्रोफाइल Picture यहाँ पे कैसे सेट करें, सेटिंग में जाइए, राइट साइड कॉर्नर में, राइट साइड में देख रहे हैं डाउन साइड में, ठीक है, सेटिंग में कॉर्नर में, इस पर क्लिक कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। तो जैसे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे प्रोफाइल पिक ऑलरेडी मैंने सेट कर रखी है। इसको चेंज करना हो तो कैसे करेंगे चेंज, तो राइट साइड पे क्लिक कीजिए आप, ठीक है। जैसे राइट साइड पे क्लिक करेंगे तो डिस्प्ले नाम, जो डिस्प्ले नाम मेरा आ रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, ओके। डिस्प्ले नेम, तो डिस्प्ले नेम पर जैसे मैं क्लिक करूँगा यहाँ पे तो आप यहाँ पे अपना कुछ भी नाम रख सकते हो, ठीक है। तो जैसे मैं यहाँ पे नाम लिख रहा हूँ Mr Rathore Delhi, okay.
तो इस प्रकार से आप अपना नाम सेट कर सकते हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेप है। ओके, आप ऊपर अपना नाम लिखिए, नीचे सिटी का नाम लिखिए, जिस सिटी से या डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं। तो ओके पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे जो डिस्प्ले नाम है Mr Rathore दिल्ली करके आ जाएगा। ठीक है, अगर आपको प्रोफाइल पिक चेंज करनी है तो प्रोफाइल पिक के ऊपर क्लिक कीजिए आप ऐसे, take photo, choose photo, change profile photo. तो चूज़ फोटो क्लिक करना है। जैसे चूज़ फोटो पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल से कोई भी Picture उस पर क्लिक की कर दीजिए, डबल क्लिक, तो यहाँ पे सेट हो जाएगी वो। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको अपना नाम और अपने सिटी या डिस्ट्रिक्ट का नाम और अपने प्रोफाइल पिक इस वीडियो के माध्यम से करनी है। और लेफ़्ट में ऊपर जाइए और लेफ़्ट में क्लिक कीजिए। ठीक है, तो इस प्रकार से आप अपना नाम, सिटी का नाम और अपना ईमेल आईडी, पासवर्ड यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं। प्रोफाइल पिक और नाम बहुत ज़रूरी है किसी भी मीटिंग के लिए, आपके आइडेंटिफिकेशन के लिए। ठीक है, ये प्रोफाइल पिक मैंने कैप्टन पारक सर की लगा रखी है जो मेरी टीम में है। ठीक है, तो मेरी पिक नहीं है ये। ठीक है, तो इस प्रकार से आप अपनी पिक लगा सकते हैं, यहाँ पे पिक सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। ठीक है, ठीक है, इस प्रकार से आप अपना प्रोफाइल पिक और सारी चीज़ें सेट कर सकते हैं यहाँ पे। तो इस वीडियो को आप कंटिन्यू देखिए और अपनी टीम में शेयर कीजिए ताकि आपकी टीम प्रोफाइल Picture कैसे सेट करते हैं, नाम कैसे सेट कर सकते हैं, इस वीडियो के माध्यम से वो सीख सके। और इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much दोस्तों।